Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? IGNOU ने जून दो इक्कीस टर्म एंड Exam Result का आज एक और अपडेट पब्लिश कर दिया है और यह Result का 14th Update पब्लिश किया गया है। इस अपडेट में मैंने देखा कि ज़्यादातर ही स्टूडेंट का कुछ ना कुछ पेपर का Result डिक्लेयर किया गया। हालाँकि अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट का Result पेंडिंग है, लेकिन जितने भी स्टूडेंट का Result एकदम एक भी डिक्लेयर नहीं किया गया था उसका मैंने देखा कि दो या तीन पेपर डिक्लेयर किए गए या कम से कम एक पेपर भी डिक्लेयर किए गए। हालाँकि सिलीगुड़ी रीजन, शिलोंग रीजन, उनका थोड़ा सा अपडेट कम आया है, लेकिन बाकी अदर रीजन का Result अपडेट हुआ है। तो आप लोग भी अपना Result चेक कर लो, देखो Result डिक्लेयर किया गया है या नहीं किया गया, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख लो कि स्टेटस एक अक्टूबर तक शो कर रहा है, जो कि पहले 28 सितंबर तक शो कर रहा था, यानी कि तीन दिन का Result अपडेट किया गया, लेकिन इस तीन दिन के अपडेट में काफी पेपर के Result डिक्लेयर किया गया है। तो मैं आप लोग को प्रूफ के तौर पर दिखा दे रहा हूं कि कौन कौन से पेपर का Result डिक्लेयर किया गया है। और यहाँ पे देख लो आप लोग, एम के जीरो वन का Result डिक्लेयर किया गया, 50 में 28 मार्क्स आए हैं। बी जी वन जीरो फोर का Result डिक्लेयर किया गया है, 100 में 46 मार्क्स आए हैं। दोनों का date of updation on website 30 September show कर रहा है। उसके अलावा एम एस डी 16 के अपडेट हुए हैं, 50 में 23 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 1 October show कर रहा है। उसके अलावा एक और स्टूडेंट का एम जी जीरो सेवन का अपडेट हुआ है, 100 में 46 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 1 October show कर रहा है, यानी कि आज ही अपडेट हुआ है। उसके अलावा और कुछ कुछ पेपर के Result डिक्लेयर किए गए, जैसे यहाँ पे देखो एम सी ओ जीरो वन और एम सी ओ जीरो थ्री के अपडेट हुए हैं, 100 में 45 और 100 में 40 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 1 October show करा है। और यहाँ पे देखो आप लोग की बाकी सभी में फिर भी एवरेज मार्क्स आए हैं, लेकिन एक पेपर में जीरो मार्क्स आया था, ठीक है, ये स्टूडेंट का, यानी कि जीरो मार्क्स कभी भी आपका है ना इस तरीका का पेपर में, तो आप समझ लो कि आपका पेपर चेकिंग हुआ ही नहीं है, ठीक है, बस उन्होंने जिस तरीका से टिक करके और उसके बाद से Result अपडेट कर दिया है। जब आप लोग रीचेकिंग और Photocopy के लिए अप्लाई करोगे तब देखना कि ये मार्क्स कितने इंक्रीज होते हैं, 30-40 मार्क्स भी बढ़ते हैं। तो जो भी स्टूडेंट का अपार्ट फ्रॉम मैथ्स, मैथमेटिक्स के अलावा बाकी और किसी भी पेपर में जीरो मार्क्स आ रहा है ना, तो आप समझ लो कि उसमें पेपर चेकिंग हुआ भी हुआ ही नहीं है। इससे पहले मैंने आप लोग को बहुत सारा एग्जाम्पल दिखाया था, इससे पहले भी कुछ स्टूडेंट थे जिन्होंने आई थिंक मुझे याद है कि जून 2018 के पेपर में एम ई जी का एक पेपर था जिसमें जीरो मार्क्स आया था और उसके बाद से Photocopy और रीचेकिंग अप्लाई करने के बाद से 63 मार्क्स हो गया था। पहले जीरो आया था और Photocopy और रिवैल्यूएशन करने के बाद 63 मार्क्स आ गया था। तो ये सब जितने भी पेपर है ना, आई मीन जैसे इंग्लिश के पेपर हुए, सोशियोलॉजी के पेपर हुए, हिस्ट्री के पेपर हुए या कॉमर्स के पेपर हुए, ये सभी जितने पेपर हैं उसमें जीरो आने का चांसेस एकदम ना के बराबर रहता है, क्योंकि कुछ ना कुछ मार्क्स मिलेंगे। सो, अगर आपके मार्क्स जीरो आए हैं या आप अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं है तो you should apply for photocopy of answer sheet and rechecking और आपके मार्क्स डेफिनेटली इंक्रीज होंगे, ठीक है। इसके अलावा एक और स्टूडेंट है, देखो बी जी वन जीरो सेवन का Result अपडेट हुआ है, 100 में 58 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 30 सितंबर तक शो करा है। उसके अलावा एक और स्टूडेंट का एन सी जीरो वन का मार्क्स अपडेट हुआ है, 100 में 42 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 30 September show करा है। और एक और बात मैं बता दूं कि देखो, जैसे मैं हमेशा आप लोग को बताता हूं ना कि हर एक रीजन का अलग अलग डेट पे अपडेट होता है, इसीलिए मैं बार बार बताता हूं कि जो भी मैं वीडियो में दिखा रहा हूं वो किसी ना किसी रीजन का अपडेट होता है। अब देखो एन सी जीरो जब फर्स्ट अपडेट आया था तब से डिक्लेयर होते आ रहा है और अभी भी ये फोर्टीन अपडेट है और अभी भी डिक्लेयर हो रहा है। तो इसीलिए अलग अलग रीजन का अलग अलग डेट पे डिक्लेयर होता है। अगर आपका मार्क्स अपडेट नहीं हो रहा है तो ऐसा कोई टेंशन की बात नहीं है कि आपका मार्क्स डिक्लेयर नहीं होगा, वो होगा, जैसे चेकिंग होगा वैसे अपडेट होगा, ठीक है ना। इसके अलावा देखो कितने पेपर अपडेट हुए हैं। उसके अलावा M C O zero four के अपडेट हुए हैं, हंड्रेड में फिफ्टी थ्री मार्क्स आए हैं, डेट ऑफ अपडेशन वेबसाइट एक अक्टूबर शो कर रहा है। इसके अलावा एक और स्टूडेंट का L S C zero three का मार्क्स अपडेट हुआ है, फिफ्टी में ट्वेंटी फाइव मार्क्स आए। अब इन्हीं स्टूडेंट का देखो एन सी जीरो वन का इनका चौबीस सितंबर को अपडेट हुआ है, हंड्रेड में फिफ्टी एट मार्क्स आए। और एट द सेम टाइम एक और स्टूडेंट का जो एन सी जीरो वन में मैंने मार्क्स दिखाया उनका तीस सितंबर को अपडेट हुआ है। तो समझ में आया ना कि अलग अलग रीजन का अलग अलग डेट पे अपडेट होता है। अब इसके अलावा और कौन कौन से पेपर के मार्क्स अपडेट हुए हैं, M W G zero zero nine का अपडेट काफी दिनों के बाद देखने को मिला। F S C zero one, B S H F one zero one, F G zero one की काफी स्टूडेंट के Result पेंडिंग थे, उनका अपडेट हुआ है। M E C zero four, M E C E zero zero four, M E C E zero zero one economics के पेपर है, मास्टर इन इकोनॉमिक्स के उनके अपडेट हुए हैं। A C zero one, A D zero one, H E zero one के अपडेट हुए हैं। T S zero three zero six के अपडेट देखने को मिले टूरिज्म के काफी स्टूडेंट का, लेकिन अभी भी पेंडिंग है। M P A zero three, M P A zero zero two के अपडेट हुए हैं। आई बी ओ के आज काफी अपडेट देखने को मिले हर एक एक रीजन से। I B O zero one, zero five, zero two, zero three, zero four ये सभी अपडेट देखने को मिले हैं। M C S zero two one, zero one four के अपडेट हुए हैं। C T zero three zero five के अपडेट हुए और C T zero three zero five भी आई मीन स्टार्टिंग के कुछ अपडेट से ही डिक्लेयर होते आ रहा है और अभी भी डिक्लेयर हो रहा है। उसके अलावा मैनेजमेंट के पेपर में M S ninety four ninety six के अपडेट हुए हैं। मास्टर इन सोशियोलॉजी के पेपर में M S O E zero zero three zero zero four update हुए हैं। ग्रुप थ्री के जो पेपर हैं बैचलर ऑफ आर्ट्स के, उनका काफ़ी पेपर अपडेट हुआ है। E P S zero four, B P Y zero zero six, E H I zero four, E P S seven, E P S eight, ये सभी ग्रुप थ्री के पेपर हैं। उसके अलावा E P S zero five, B P Y zero nine, E S O fifteen, M T eleven, B U L E zero zero five, B E C zero one six और इको नाइन, ये सभी ग्रुप फाइव के पेपर है जिनके काफ़ी अपडेट देखने को मिले। तो ये सभी अपडेट मैंने चेक किया है, बाकी आप लोग भी अपना अपना Result चेक कर लो, देखो आप लोग का Result अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है, और जो भी पेपर का Result डिक्लेयर किया गया होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर आप अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं है तो आप लोग Photocopy ऑफ आंसर शीट और चेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग चाहें तो वीडियो देख सकते हैं, जिससे आप लोग को अप्लाई करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और ग्रेड कार्ड अभी अपडेट नहीं हुआ है, ग्रेड कार्ड अभी ट्वेंटी सितंबर तक ही शो कर रहा है, लेकिन नेक्स्ट वीक तक ग्रेड कार्ड भी अपडेट हो जाएगा। तो यही सब था इस वीडियो में, मैं आप लोग को Result के फोर्टीन अपडेट के बारे में जानकारी दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट Information मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.